Hi everyone, welcome back to my channel runclasses4u में आज हम class 10 2024 hindi का वायरल पेपर करने वाले हैं। यही आपके बोर्ड एग्जाम 2024 और 22 फरवरी को देखने को मिलेगा। तो आप लोग इस video को अंत तक देख लीजिए, पूरा का पूरा पेपर में सोल्यूशन करके आपको दिखाने वाला हूँ। पूरा का पूरा पेपर में सोल्व करके आपको दिखाऊंगा, बस आप लोग अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि आप याद रखना कि यही वाला कोड जो है आपका बोर्ड एग्जाम में आएगा 2022 में। कौन सा? 801 CB। इसको आप याद रखना अच्छे से। यही का पूरा का पूरा वायरल पेपर है, यही आपको देखने को मिलेगा 2024 हिंदी और कब? 22 फरवरी को। ठीक है, यहाँ पर आप अपना अनुक्रमांक डाल देना, जो भी आपका हो। यहाँ पर अपना नाम डाल देना। मुद्रित प्रश्नों की संख्या पूरी की पूरी 11 है। पूर्णांक आपको 70 नंबर पक्का, अगर आपने ये पूरा video अंत तक देख लिया, पूरा सोल्यूशन video है, आप समझ लीजिए कि मैं देख रहा हूँ और हमारे एग्जाम में आने वाला है। तो समय है आपका 3 घंटे 15 मिनट का। तो उस प्रारंभ के जो आपको निर्देश दिए जाते हैं वो पढ़ लीजिए ध्यान से, उसके बाद ही पेपर को आप लोग हल करना। नोट, प्रारंभ के जो 15 मिनट हैं वो परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। निर्देश, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। इस प्रश्न पत्र के दो खंड, खंड आ तथा खंड बा हैं। खंड आ में एक अंक के 20 बहुविकल्पीय प्रश्न हैं जिनके उत्तर आपको ओ एम आर उत्तर पत्रक पर देने हैं। खंड आ के प्रत्येक प्रश्न का निर्देश पढ़कर केवल प्रदत्त ओ एम आर उत्तर पत्रक पर ही उत्तर दें। ठीक है, ये सारी चीज़ें आप पढ़ लेना आराम से। ठीक है, ओ एम आर उत्तर पत्रक पर उत्तर देने के पश्चात उसे नहीं काटें, बिल्कुल काटना नहीं है, और ना ही आपको इरेजर का प्रयोग करना है, ना ही आपको वाइटनर का प्रयोग करना है। प्रश्न के अंक को उसके सम्मुख जो है अंकित होंगे, जो भी प्रश्न होगा उसके अंक जो है आपको आगे दिया हुआ होगा। खंड बा में 50 अंक के वर्णनात्मक प्रश्न है। खंड बा में सभी प्रश्नों के उत्तर एक साथ ही करें। प्रथम प्रश्न से आरंभ कीजिए तथा अंतिम प्रश्न तक करते जाइए। जो प्रश्न न आता हो उस पर समय नष्ट ना कीजिए दोस्तों। ठीक है, अगर आपको कोई प्रश्न नहीं आता है तो उसे आप छोड़ देना और उस पर समय नष्ट मत करना और बाद में उसको हल कर देना, उसे छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, बाद में उसको बना बना के आप अच्छे से लिख देना। चलिए चलते हैं हम अपने खंड आ की तरफ, जिसमें 20 बहुविकल्पीय प्रश्न है, उनका उत्तर आपको देना है। ठीक है, चलते हैं। खंड आ बहुविकल्पीय प्रश्न है। देखो इस तरह से आपको अंक जो है सामने मिल जाएंगे देखने को। एक अंक का है और 20 बहुविकल्पीय प्रश्न है जो आपको करना है। तो चलिए पहला प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है, उसे पहचान कर लिखिए। जयशंकर प्रसाद एक आलोचक के रूप में प्रसिद्ध हैं। अब प्रेमचंद अपने घर में की लेखिका शिवरानी देवी हैं। रामचंद्र शुक्ल की गणना श्रेष्ठ कवि के रूप में होती है। रांगेय राग कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं। बताइएगा इन चार विकल्पों में कोई एक विकल्प आपका सही होने वाला है, जो सही विकल्प है उसका आपको आंसर करना है। ठीक है दोस्तों, तो आप क्या बता रहे हो? आप बता रहे हो कि खा यानी बी, प्रेमचंद अपने घर में की लेखिका शिवरानी देवी हैं। ठीक है, बिल्कुल आपका आंसर जो है सही है। प्रेमचंद अपने घर में की लेखिका कौन है? शिवरानी देवी है। ऑप्शन नंबर बी आपका क्लियर आंसर है। इसके बाद मेरी तिब्बत यात्रा कृति है राहुल सांकृत्यायन की, जयशंकर प्रसाद, जैनेन्द्र कुमार, अज्ञेय। बताओ आप मेरी तिब्बत यात्रा किसकी कृति है? तो आप सभी जानते हो जो मेरी तिब्बत यात्रा है वो राहुल सांकृत्यायन की है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर। इसके बाद तीसरा बोला गया क्या लिखूं किस विद्या की रचना है? निबंध है, नाटक है, उपन्यास है, कहानी है। तो क्या लिखूं किस विद्या की रचना है? तो आप सभी जानते हो जो क्या लिखूं वो क्या है आपका एक निबंध है। क्या है दोस्तों? एक निबंध है, याद रखेंगे, ठीक है ना। क्या है आपका निबंध। इसके बाद चौथा प्रश्न देखो आप, क्या बोला गया है कि आकाशदीप के लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, जयशंकर प्रकाश, जयशंकर प्रसाद, प्रेमचंद, रामधारी सिंह दिनकर। तो आकाशदीप के कौन है? तो वो हैं आपके जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद की बहुत सी रचनाएं हैं, इन्हें आपको याद रखना है। कामायनी हो गया, ठीक है, आंसू हो गया, ये सारी रचनाएं आप तैयार कर लेना। झरना हो गया और तितली हो गया, क्या हो गया दोस्तों? तितली, ठीक है ना, ये सब रचनाएं हैं उनकी। और आकाशदीप तो है ही है, ठीक है ना। चलो इसके बाद श्री कृष्ण गीतावली के रचयिता हैं तुलसीदास, सूर्यदास, भूषण, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो श्री कृष्ण गीतावली के रचयिता कौन है? तो आप सभी जानते हो वो हैं आपके तुलसीदास। कौन है? तुलसीदास। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। आंसू के रचनाकार हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय, मैथिली शरण गुप्त, महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद। तो मैंने अभी बताया जो आंसू के रचनाकार हैं वो हैं आपके जयशंकर प्रसाद। अभी हमने बताया था आपको ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। इसके बाद रीतिकाल का समय माना जाता है, जो रीतिकाल का समय है वो माना जाता है सन उन्नीस सौ तिरानवे से तेरह सौ अठारह ई तक। ये तो उल्टा हो गया, ये तो हो नहीं सकता। सन तेरह सौ अठारह से सोलह सौ तैंतालीस ई तक, सन सोलह सौ तैंतालीस से अठारह सौ तैतालीस ही तक, सन अठारह सौ तैतालीस से आज तक जो रीतिकाल का समय है। ठीक है, तो आप याद रखेंगे कब से कब तक है, तो वो है सन सोलह सौ तैतालीस से अठारह सौ तैतालीस तक। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो सी है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसके बाद तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है, जो तार सप्तक है उसका प्रकाशन वर्ष कौन सा है? उन्नीस सौ तिरपन ही, उन्नीस सौ तैतालीस ही, उन्नीस सौ पैंतीस ही, उन्नीस सौ उनतीस ही, उन्नीस सौ उन्नीस। ठीक है, ये आपको बताना है। तो कब है प्रकाश तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष? ठीक है, तो याद रखेंगे, तो वो है आपका उन्नीस सौ तैतालीस। Option number B correct answer है, ऑप्शन नंबर बी। कब है? उन्नीस सौ तैतालीस। भक्ति काल की रचना है साकेत, विनय पत्रिका, लहर, प्रेम माधुरी। तो भक्ति काल की रचना है वो आपको बतानी है, तो याद रखेंगे कौन सी है आपकी विनय पत्रिका। भक्ति काल की रचना है आपकी विनय पत्रिका, ऑप्शन नंबर बी। प्रेम तरंग के रचनाकार है नागार्जुन, अज्ञेय, घनानंद, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो प्रेम तरंग के कौन रचनाकार हैं? तो वो हैं आपके Bharatendu Harishchandra, option number D बिल्कुल करेक्ट आंसर है, भारतेंदु हरिश्चंद्र। इसके बाद ग्यारहवा, पीपर पात सरिसमन डोला में कौन सा अलंकार है? उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, श्लेष। तो पीपर पात सरिसमन डोला में तो आपने बता दिया सही आंसर है कौन सा? उपमा अलंकार है। कौन सा है आपका? उपमा अलंकार, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद रोला के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? सोलह, बीस, चौबीस, अट्ठाईस। तो रोला के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो वो होती हैं आपकी कितनी? चौबीस। कितनी होती हैं दोस्तों? चौबीस। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। तेरह, अपार शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है आ, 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 अन या उप। ठीक है, तो कैसे आप अपार लिखोगे? आप लिखोगे आ प्लस पार, तो क्या हो जाएगा आपका अपार। जो आगे वाला होता है यही आपका उपसर्ग होता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर है। देखो ये एक नंबर लिखा है, सब प्रश्नों के आगे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। इसके बाद आपका क्या है? करुण रस का स्थायी भाव है। करुण रस, करुण रस का स्थायी भाव क्या है? क्रोध, क्रोध है, भयानक है, रति है या शोक है। तो करुण रस का जो स्थायी भाव है वो है आपका शोक। क्या है? शोक। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। इसके बाद गंगा यमुना का समास विग्रह है। गंगा यमुना का क्या समास विग्रह है? गंगा और यमुना, गंगा यमुना, गंगा प्लस यमुना, यमुना प्लस गंगा। तो ये तो उल्टा हो गया, ये तो ज्यों का त्यों हो गया, ये भी नहीं हो सकता। तो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, गंगा और यमुना। ठीक है, इसके बाद पंछी का तत्सम रूप है पक्षी, पंछी, खग, बेग। तो जो पंछी का जो तत्सम है तो वो है आपका कौन सा? तो वो है आपका ठीक है ना। देखो कौन सा होने वाला है, बताइए आप लोग कौन सा होगा आपका? पंछी का, ठीक है ना। तो बिल्कुल सही आंसर बताएंगे आप लोग क्या होने वाला है, इसका भी राइट आंसर होना चाहिए आप लोगों का, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा आपका? तो ये हो जाएगा आपका पक्षी। क्या हो जाएगा दोस्तों? पक्षी। वैसे ये थोड़ा गलत लिखा हुआ है, ऐसे होना चाहिए था, ठीक है दोस्तों। ये क्लियर। सत्रह, क्रोध का पर्यायवाची है कुपित, प्रेम, ईर्ष्या, देश। तो जो क्रोध का पर्यायवाची है वो है आपका कुपित, ठीक है। Option number A correct answer है। उष्मत की विभक्ति एवं वचन बताइए। षष्ठी बहुवचन, सप्तमी द्विवचन, पंचमी बहुवचन, चतुर्थी एक वचन। तो जो युष्मत की विभक्ति है और वचन है वो है आपकी पंचमी और बहुवचन। क्या है? पंचमी और बहुवचन। Option number C correct answer है इसका, ठीक है दोस्तों। जानवर दौड़ते हैं, इस वाक्य में दौड़ते हैं क्या है? उद्देश्य, विधेय, सर्वनाम, विशेषण। तो आप याद रखेंगे जो जानवर दौड़ते हैं तो इसमें उद्देश्य तो है नहीं, ना तो सर्वनाम है ना तो विधेय, तो क्या हो जाएगा? विशेषण। Option number D correct answer है आपका विशेषण। सीता ने पत्र लिखा, इस वाक्य में किस प्रकार का वाक्य है बताओ। भावे प्रयोग, कर्मणि प्रयोग या कर्तरी प्रयोग, इनमें से कोई नहीं। तो सीता ने पत्र लिखा, इस वाक्य में किस प्रकार का वाक्य है? भावे प्रयोग, कर्तरी प्रयोग। देखो सीता ने क्या किया, एक पत्र लिखा, उसने क्या किया, अपना एक कर्म किया। लिखने का मतलब क्या होता है? कर्म किया। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? कर्मणि प्रयोग। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब हम करेंगे खंड बा वर्णनात्मक प्रश्न। देखो अंक दिए हैं आपको सामने, कितने अंक का है? दो दो प्लस दो कितने हो गए आपके? छः। तो क्या हिंदी में प्रगतिशील साहित्य का निर्माण हो रहा है? उसके निर्माता ये समझ रहे हैं कि उनके साहित्य में भविष्य का गौरव निहित है, पर कुछ समय के बाद उनका ये साहित्य भी अतीत का स्मारक हो जाएगा और आज जो तरुण है वही वृद्ध होकर अतीत के गौरव का स्वप्न देखेंगे। उनके स्थानों में तरुणों का दूसरा दल आ जाएगा जो भविष्य का स्वप्न देखेगा। दोनों के स्वप्न सुखद होते हैं क्योंकि दूर के ढोल सुहावने होते हैं। तो आपको पता चल गया होगा, यही का आपको सभी के प्रश्नों को उत्तर देने क्या है। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, अतीत का स्मारक हो जाएगा का तात्पर्य स्पष्ट कीजिए। पूरा का पूरा ये 101% पूरा का पूरा सॉल्यूशन पेपर है, आप इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए।
क्या है देखो, संदर्भ है उत्तर, देखो संदर्भ क्या प्रस्तुत इस वाले का है, ठीक है। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के गद्य खंड में संकलित पाठ क्या लिखूं से लिया गया है। इसके लेखक पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी हैं। समझ गए ना हम कौन है ये, हमारे संकलित क्या क्या लिखूं से लिया गया, इसके लेखक पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी हैं। रेखांकित अंश की व्याख्या क्या, आज हिंदी में नई विचारधारा रचने वाले साहित्यकारों का मानना ये है कि उनसे इस उनके इस साहित्य में भविष्य की संभावनाएं छिपी हैं, जिस पर आगामी पीढ़ियां गर्व कर सकेंगी। ठीक है, ये सब आप पढ़ लेना आराम से, ऊपर वाला अच्छे से, वही पूरा का पूरा लिख देना होता है, थोड़ा बहुत चेंजेस करके। आज का साहित्यकार एक तरुण की तरह भविष्य के गौरव को निहारता है, किंतु जिस प्रकार एक तरुण समय के साथ साथ वृद्धावस्था में भी में पहुंच जाता है, उसी प्रकार साहित्य भी शायद आधुनिक नहीं रहता। इसी प्रकार जो तरुण भविष्य भविष्य आज भविष्य के गौरव की कल्पना में खोए हुए हैं, वह भी वृद्धि होकर वृद्ध मतलब बूढ़े होकर निश्चित रूप से अतीत स्मृतियों में खो जाएंगे। उनके स्थान पर फिर से नए तरुण साहित्यकारों का समूह आकर नवीन का सृजन करेगा। ठीक है ना, ये सब हो जाएगा आपका यहाँ से यहाँ तक। देखो लिखा ना, ये लिखा ना है क्या, दूसरा दल आ जाएगा जो भविष्य का सपना देखेगा देखेगा। दोनों ही सुपन सुखद होते हैं, क्योंकि दूर के डोल क्या होते हैं, सुहावने होते हैं। ठीक है, अतीत का स्मारक हो जाएगा का, का तात्पर्य स्पष्ट कीजिए। ठीक है, तो क्या ये अतीत की यादों की स्मृति चिन्ह बन जाएगा, अतीत की यादों का स्मृति चिन्ह बन जाएगा। तो अतीत का स्मारक हो जाएगा, तात्पर्य क्या है, अतीत की यादों का स्मृति चिन्ह बन जाएगा। तो आपने कर लिए, आपको नंबर मिल जाते हैं पूरे में से पूरे कितने, छः। ठीक है, ऐसे ही आपको कर देना है अच्छे से। इसके बाद आप अथवा में यही कर सकते हो, क्या ईर्ष्या का यही अनोखा वरदान है, जिस मनुष्य के हृदय में ईर्ष्या घर बना लेती है वह उन चीज़ों का आनंद नहीं उठाता उनके पास मौजूद हैं, बल्कि उन वस्तुओं से दुख उठाता है जो दूसरों के पास हैं। वह अपनी तुलना दूसरों के साथ करता है और इस तुलना में अपने पक्ष के सभी अभाव उसके हृदय पर दंश मारते हैं रहते हैं। दंश के इस दाह को भोगना कोई अच्छी बात नहीं है, मगर ईर्ष्यालु मनुष्य करे तो भी तो क्या करे, आदत से लाचार होकर उसे ये वेदना भोगनी पड़ती है। ठीक है, तो इस इसमें जो प्रश्न है वही आपको उत्तर कर देना है। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिख देना है, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कर देनी है। लेखक ने इस तरह को अनोखा वरदान क्यों कहा है, इन प्रश्नों का उत्तर आप आसानी से कर देना, क्योंकि मैंने आपको पहला वाला सॉल्व करके दिखा दिया, इसको आप कर लेना घर पे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आपके पेपर में यही छपने वाला है। ठीक है दोस्तों, अच्छे से आप इसकी भी कोशिश कर लेना, लेखक का नाम बाकी चीज़ें सब ऐसे उतार देते हैं, ठीक है ना। चलिए दो पैसा निम्नलिखित में किसी एक पद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दो प्लस दो प्लस दो कितने अंक हैं आपके? छः अंक का ये भी है। पद्यांश पर वो था आपका गद्यांश, ये था आपका पद्यांश। उधो मन ना भय दस बीस, एक हो तो सो गयो शाम संको अबरोदय ईस। मतलब कि उधो मेरे पास दस बीस मन नहीं है, एक था वो क्या था, वो श्री कृष्ण के साथ कहाँ चला गया, वो श्री कृष्ण के साथ कहाँ चला गया बताइए? मथुरा चला गया। ठीक है, बस इतना ही आपको कर देना होता है। इंद्र शीतल वही केशव बिन ज्यूं देई बिनु शीस, आशा लागी रहित मन श्वासा जीवई कोट बरीस, तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के इस। सूर्य हमारे नंदन नद नंदन बिनु और नहीं जगदीश। आपको क्या उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखना, ये भी दो अंक का। रेखांकित अंश की व्याख्या, ये भी दो अंक का। इंद्रिय शीतल वही केशव बिन ज्यूं देई बिनु शीस, उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है, ये भी आपका दो नंबर का। टोटल हो जाएगा आपका छः नंबर का। ठीक है, तो क्या है संदर्भ, उत्तर लिखो। संदर्भ का प्रस्तुत पद्यांश सूर्यदार द्वारा विरचित सूर्य सागर से लिया गया है। ठीक है, इतना आप लिख देना, दो नंबर आपकी कंप्लीट। रेखांकित अंश की व्याख्या, हे उद्धव हमारे पास दस बीस हृदय नहीं है, उनमें से एक को ईश्वर की आराधना में लगा दें। हमारे पास जो एक हृदय था वह कृष्ण के साथ ही मथुरा चला गया। बस इतने का आंसर यही था, बस आपको लिख देना है और दो नंबर आपको पक्के। इसके बाद उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है, तो उपयुक्त पंक्ति में आपका उपमा अलंकार है। बस आपके दो प्लस दो प्लस दो बराबर छः अंक आसानी से कंप्लीट। इसके बाद ये क्या यहीं कहीं बिखर गई वह भग्न विजय माला सी, उसके फूल यहाँ संचित हैं ये स्मृतिशाला सी, सहे बार पर बार अंत तक लड़ी वीर बाला सी, आउत सी गिर पड़ी चिता पर चमक उठी ज्वाला से। ठीक है, इसका भी यही सब प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। कौन से, इसका संदर्भ लिख देना है दो अंक का, फिर इसका क्या लिख लेना है, रेखांकित अंश की व्याख्या कर देनी है, इस पूरे की व्याख्या करनी है, और प्लस इसमें कौन सा अलंकार है, ये सब आप कर देना, आपको छः अंक मिल जाएंगे। ये आप घर पे कर लेना अच्छे से, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। एक मैं हल करके दिखा रहा हूँ क्योंकि हमें पूरा पेपर सोल्व करना है। चलो इसके बाद दिए गए संस्कृत पदांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। क्या वाराणसी सुविख्याता प्राचीन नगरी इयं विमल सलिंग तड़ाग कूले स्थिता अस्या घटानाम बलयकृति पंक्ति धबलायं चंद्रिकाएं बहुराजते अगणिता पर्यटका सूर्यदेरम्ब देशां नित्यमत्र आयान्ति अस्या घटानां च शोभा विलोक इमा बहु प्रशंसी। तो इसका गद्यांश का हमें क्या लिखना है, पहले संदर्भ लिख देना है, फिर उसके बाद हिंदी में अनुवाद कर देना। संदर्भ क्या है, तो प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के संस्कृत खंड में संकलित पाठ वाराणसी से है। कहाँ से है आपके, वाराणसी से है। बस इतना लिख देना है।
हिंदी में अनुवाद, ठीक है, ये पाँच नंबर का है, एक संदर्भ आपको दो नंबर का और तीन नंबर का आपका हिंदी में अनुवाद। क्या है हिंदी में अनुवाद? वाराणसी अत्यधिक विख्यात प्राचीन नगरी है। ये स्वच्छ जल की तरंगों वाली गंगा के किनारे स्थित है। इसके घाटों की घुमावदार आकृति वाली पंक्ति स्वच्छ चांदनी में बहुत सुंदर लगती है। दूर दूर देशों से असंख्य पर्यटक यहाँ नित्य प्रति आते हैं और इसके घाटों की शोभा को देखकर बहुत ही प्रशंसा करते हैं। ठीक है, इस तरह से आप अच्छे से लिख देना, तैयार कर लेना और मैं आपको इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा मैं। अथवा मैं ये कर सकते हो, मानव जीवन संस्करण संस्कृता अस्माकं पूर्वजा मानव जीवनम संस्कृत महांत कुर्वन् ते अस्माकं संस्करणायान आचरणां विचारां चादर्शं तत्सर्वम अस्माकं संस्कृत। ठीक है, आप ये कर देना अच्छे से, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। इसका संदर्भ लिख देना है और हिंदी में अनुवाद कर देना है। आपको दो प्लस तीन बराबर पाँच अंक मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद नीचे दिए गए पदांशों में से किसी एक पदांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। ये भी आपका पाँच ही नंबर का है। क्या है? किश्चित गुरुतरा भूमि किश्चित वजित्रम चाखात किश्चिम शीघ्रतम वातात् किश्चिम बहुत्रम तृणात्। माता गुरुतरा भूमि खात पितोच्चरा मनम शीघ्रतम वातात् चिंता बहुतरी तृणात्। बताओ क्या है इसमें, आपको संदर्भ बताना है और हिंदी में अनुवाद। संदर्भ देखो क्या है। प्रस्तुत श्लोक हमारे पाठ्य पुस्तक के संस्कृत खंड के जीवन सूत्राणि नामक पाठ से लिया गया है। कहाँ से? जीवन सूत्राणि नामक सूत्राणि जो पाठ है उससे लिया गया है। इसका जो हिंदी में अनुवाद देखो क्या है, अच्छे क्या है यहाँ पर, यहाँ पर यह द्वारा, यहाँ पर यक्ष द्वारा पूछे गए प्रश्न और युधिष्ठिर द्वारा दिए गए उत्तर संग्रहित हैं। हिंदी अनुवाद, यक्ष भूमि से भी भारी क्या है, आकाश से भी ऊंचा क्या है, वायु से भी शीघ्रगामी क्या है, तिनकों से भी अधिक असंख्य क्या है। तो माता, युधिष्ठिर कहते हैं कि माता भूमि से भारी है, पिता आकाश से भी ऊंचा है, मन वायु से भी शीघ्रगामी है, चिंता तिनकों से भी अधिक दुर्बल मानने वाली है। ठीक है, इस तरह से पूरा का पूरा हो गया। अथवा में आप ये कर सकते हो, आप, आप दो दूरगामी चा नाचा पंडिता अमुखा स्पुष्ट वक्ता चायो जनाति सा पंडिता, आप ये वाला कर देना। ठीक है, आप इसको दोहरा लेना, घर पे प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि हमें पूरा पेपर करना है तो मैंने एक कर दिया। पांचवा, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के ये उत्तर दीजिए। क्या है? मातृभूमि के खंड काव्य के नायक चंद्रशेखर का चरित्र चित्रण तीन अंक का पूछा जाएगा। मातृभूमि के खंड काव्य के तृतीय सर्ग बलिदान की कथा वस्तु संक्षेप में लिखिए। ठीक है, किसी एक का देना है, चाहे आप इसका दे देना चाहे इसका दे देना। ठीक है, किसी एक खंड का उत्तर देना था। ये मातृभूमि वाला पूरा का पूरा है इसके बाद आपकी जो भी है, ठीक है, जो आपके ज़िले में, मेरे शाहजहाँपुर ज़िले में यही आ रहा है तो मैं यही बता रहा हूँ, और आपके ज़िले में जो आ रहा हो उसको तैयार कर लेना। छठा, दिए गए लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय, उनकी प्रमुख रचनाओं का उल्लेख कीजिए। कितने नंबर का है? पाँच नंबर का। जीवन परिचय तीन नंबर का, दो नंबर की रचना है, ठीक है। क्या? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। खा ये कर देना। इन तीनों में से कोई एक जीवन परिचय आप अच्छे से तैयार कर लेना। इसके बाद कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाओं का उल्लेख कीजिए। ये भी आपका पाँच नंबर का आएगा। गोस्वामी तुलसीदास, महादेवी वर्मा, सुमित्रानंदन पंत, बिहारी, ठीक है, ये इसमें से आप तैयार कर लेना कोई सा भी, ठीक है। तुलसीदास, बिहार वर्मा, सुमित्रानंदन पंत और बिहारी, इन सभी का आप जीवन परिचय लिख देना अच्छे से, ठीक है। सातवां, अपनी पाठ्य पुस्तक में कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, दो अंक का है, ठीक है। श्लोक लिख देना चार अंक का जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, आप लिख सकते हो आसानी से, ठीक है, और दो नंबर आपके पक्के। निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में दीजिए। वाराणसी कस्या भाषाया केंद्रम अस्ति, ठीक है, ये वाला प्रश्न। वीर वीर केन पूछ, हमें देखो दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं, दो के मैं दे रहा हूँ और दो के आप घर पे तैयार कर लेना, पूरे चार तैयार हो जाएंगे और इन्हीं में से आपके बोर्ड एग्जाम 22 फरवरी को देखने को मिलेगा। वीर केन पूजते, तो वीर वीरेण, बस ये लिख देना, वीरेण पूजते, बस ये आंसर हो गया आपका। पदेन बिना किम दूरम आती, पदेन बिना पत्रम, बस हमने दो आंसर कर दिए, और ये वाला और ये वाला आंसर आप देख लेना घर पे अच्छे से, ठीक है। चलो नमा निम्नलिखित में किन्हीं में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। नौ अंक का है। मेरी प्रिय पुस्तक, पर्यावरण प्रदूषण कारण एवं निवारण, स्वदेश प्रेम, मानव जीवन और विज्ञान, विज्ञान और मानव जीवन, इनमें से किसी एक पर लिख दीजिए, नौ अंक आपको मिल जाएंगे पूरे के पूरे, आप अच्छे से लिख देना। तो बस यही था पूरा का पूरा वायरल पेपर मैंने करा दिया है, पूरा का पूरा सौ परसेंट मैंने पूरा फुल सॉल्यूशन करके आपको दिखाया है। तो आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.